फ्रेंड्स, आज हम बात कर रहे हैं trident लिमिटेड की और साथ में हम बात करेंगे alok industries की। alok industries में पिछले कई महीनों के बाद जबरदस्त तेजी का वातावरण बन गया है। स्टॉक 35 पर पहुंच गया है और ये जो हाई बनी है ये बिल्कुल नई हाई है और काफ़ी समय के बाद, लगभग साल दो साल के बाद ये हाई देखने को मिली है। यहाँ पे जो तेजी का वातावरण बना है यह आने वाले समय में कमाल कर सकता है और इस तेजी के पीछे जो वजह बनी है वो जानेंगे इस वीडियो के माध्यम से। और साथ में trident limited में लगातार अपर सर्किट लग रहे, क्या ये अपर सर्किट का दौर इसको 3 डिजिट में लेके जाएगा? क्या इस समय हमें alok industries में इन्वेस्टमेंट कर लेना चाहिए, क्योंकि काफ़ी समय के बाद स्टॉक 30 को क्रॉस करके ऊपर की तरफ चला गया है। क्या यहाँ से अब बड़ी तेजी बन सकती है, क्योंकि ये काफ़ी समय से अंडर परफॉर्म स्टॉक था, अब इसमें करंट लग चुका है, तो क्या संभावना बन रही है? साथ में trident limited तो बहुत ज़्यादा दौड़ चुका है, क्या इस समय इन्वेस्टमेंट करना चाहिए? तो सारी संभावनाओं को तलाशेंगे इस वीडियो के माध्यम से। लेकिन फ्रेंड उससे पहले अगर आप पहली बार हमारे चैनल पर आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, एक बेल आइकॉन दबा दीजिए ताकि जब भी नया वीडियो बने पहला नोटिफिकेशन आपको मिले। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर जरूर कीजिए। चलो फ्रेंड वीडियो स्टार्ट करते हैं। मैं हूं आपका दोस्त एस बी दवे और हमारे अपने चैनल online kamai में आपका बहुत बहुत स्वागत है। सबसे पहले alok industries की बात करेंगे। स्टॉक ओपन हुआ आज 30.30 पर, लो 30.15 की, हाई 35.80 की। फिलहाल स्टॉक 35.40 पर ट्रेड कर रहा है, यानी 17.80 की बम्पर तेजी। अभी एक बजे के आसपास का टाइम है, स्टॉक ने कमाल कर दिया है। इसकी परफॉर्मेंस को अगर हम देखें तो पिछले एक महीने पहले यानी लगभग 20 दिसंबर उसकी प्राइस मात्र 22 पर थी और 22 से स्टॉक 35 पर पहुंच गया है। तो जिसने भी निवेश किया था 20 दिसंबर को उसको ज़बरदस्त रिटर्न मिल रहा है काफ़ी कम समय में, यानी लगभग 20 ट्रेडिंग सेशन में ही ज़बरदस्त स्टॉक दौड़ चुका है। यहाँ पे एक बार 31 पर ऑलरेडी जा चुका था पहले ये 14 जून को, उसके बाद में स्टॉक में फिर गिरावट हुई और काफ़ी समय तक स्टॉक एक ही जगह पे ट्रेड कर रहा है। अगर आप देखें तो 22 की इसकी प्राइस थी 19 जनवरी 2021 की, और फिर से अगर देखें तो 20 दिसंबर 2021 को भी इसकी प्राइस 22 की थी। तो आप देख लो पिछले एक साल में स्टॉक 22 पर ही ट्रेड कर रहा था। ये सबसे अच्छी बात है कि इसने 20 को नीचे तोड़ा नहीं, 25 के ऊपर के लेवल के ऊपर गया नहीं, लेकिन 25 से 20 के बीच में इसने काफ़ी ज़्यादा ट्रेड किया। अब स्टॉक दौड़ने के लिए तैयार हो चुका है। अगर आज वॉल्यूम की बात करें तो ज़बरदस्त वॉल्यूम में इजाफा हुआ है। पिछले एक महीने पहले इसका 3 करोड़ का वॉल्यूम था, 1 वीक पहले 8 करोड़ का वॉल्यूम हुआ था और फ्राइडे को इसका 5 करोड़ का वॉल्यूम हुआ था, लेकिन आज 13 करोड़ का वॉल्यूम हुआ है। ज़बरदस्त उछाल है वॉल्यूम में, पूरे बाजार में वॉल्यूम के मामले में आज नंबर 2 पे आ चुका है। और फ्रेंड्स alok industries की अगर बात करें तो 18.70 52 वीक का लो है, 35.80 52 वीक का हाई है जो आज इसने रिसेंटली बना दिया है। मतलब स्टॉक बिल्कुल बुलिश जोन में आ चुका है, तेजी से आगे बढ़ सकता है। सबसे जो बड़ी वजह बन के आ रही है एक तो यह है कि यहाँ पे जो इन्होंने अपना जो शेयर होल्डिंग पैटर्न रिलीज़ किया है वो बहुत ही शानदार है। जो निवेश है वो लगातार बढ़ रहा है, तो लोगों के मन में जो ये गलत भावनाएं थी कि यहाँ पे रिटेल इन्वेस्टर का निवेश बढ़ा है, बाकी सब इसमें से निकल चुके, तो ये बात यहाँ पे गलत साबित हो चुकी है। प्रमोटर यहाँ पे बिल्कुल मजबूत है, 75% की होल्डिंग है जो जून, सितंबर और दिसंबर क्वार्टर से अनचेंज है। यहाँ पे 75% की लिमिट है, इसके ऊपर प्रमोटर अपनी होल्डिंग नहीं बढ़ा सकते। कोई भी इनका शेयर गिरवी नहीं है, सबसे अच्छी बात है।
एफआई ने लगातार इसमें इन्वेस्टमेंट अपना बढ़ा दिया है। 1.30 की परसेंट की होल्डिंग जून में थी, 1.39 कर ली सितंबर में और दिसंबर आते थे उनकी होल्डिंग बढ़कर 1.45% पे कर ली। तो आप देख लो कि एफआई इस बाजार को अच्छे से समझते हैं और उन्होंने लगातार अपना इन्वेस्टमेंट जो बढ़ाया है आलोक इंडस्ट्रीज में, यह एक इसके लिए बहुत बड़ा पॉजिटिव ट्रिगर साबित हुआ है। दूसरी तरफ डीआई ने अपना इन्वेस्टमेंट यहाँ पे बनाए रखा है तीन क्वार्टर से, उन्होंने भी भरोसा रखा है इसके ऊपर, कभी भी अपनी होल्डिंग कम नहीं की, यानी जून, सितंबर और दिसंबर में 0.74% की होल्डिंग उनकी बिल्कुल अनचेंज है। यहाँ पे म्यूचुअल फंड ने भी इन्वेस्टमेंट बना के रखा हुआ है, 0.02% की होल्डिंग है जो जून, सितंबर और दिसंबर से अनचेंज है और इसीलिए ये जो शेयर होल्डिंग पैटर्न है यह एक बड़ा ट्रिगर साबित हुआ है। अदर्स की बात करें जिसमें जनरल पब्लिक है तो 22.96% की होल्डिंग जून में थी, 22.87 हुई, यानी उनकी होल्डिंग कम हुई। दिसंबर आते थे 22.81 हो गई। तो लगातार जनरल पब्लिक ने अपनी हिम्मत हारी है, लेकिन बड़े फंड हाउस, एफआई और म्यूचुअल फंड ने इसके ऊपर भरोसा कायम रखा और इसीलिए यहाँ पे तेजी का वातावरण बनना शुरू हो गया है। अब कल हम इसको रिजल्ट भी देखेंगे, यानी 18 जनवरी को इसका रिजल्ट आने वाला है और उसके पहले आज शानदार तेजी बनी है। तो कुछ आंकड़े निकल के आ रहे हैं, ऐसे रूमर्स फैल रही है कि रिजल्ट इस बार बेहतरीन हो सकता है, पॉजिटिव हो सकता है। काफ़ी समय के बाद शानदार रिजल्ट निकलने की संभावना बन रही है। ये रूमर्स है, अभी तक इसके बारे में कोई क्लेरिफिकेशन आया नहीं है, क्योंकि जब तक रिजल्ट डिक्लेयर नहीं होगा इसके बारे में कोई कुछ नहीं कह सकता। लेकिन जो हवाएं चल रही है कि रिजल्ट बहुत शानदार हो सकता है और इसीलिए आज बड़ी तेजी बननी शुरू हो गई है। तो क्वार्टर थ्री के रिजल्ट के पहले जो तेजी है यह एक तरह से बहुत बड़ा पॉजिटिव ट्रिगर है स्टॉक के लिए। और मैं ये आपको लगातार कह चुका हूँ, पहले कई बार मैंने वीडियो बनाया, उसको मैं आपको बोला हूँ कि 20 से लेकर 25 के बीच में आप जितना चाहे आलोक इंडस्ट्री में निवेश कर ले, जब ये दौड़ने लगेगा तो रॉकेट की गति से दौड़ेगा। यहाँ पे आज जो सबसे बड़ी तेजी बनी उसके पीछे है तो बड़ी बड़ी बल्क डील, उसको भी एक बार डिस्कस कर लेते हैं। तो दस बजकर चार मिनट पर थर्टी टू की प्राइस से करीब twelve lakh fifty four thousand की एक बड़ी डील हुई। फिर ग्यारह बजकर दो मिनट पर thirty four point five five की प्राइस से eleven lakh ninety four thousand शेयरों की एक बड़ी डील हुई। और उसके बाद में फिर ग्यारह बजकर दस मिनट पर थर्टी फोर पॉइंट नाइन फाइव की प्राइस से करीब ट्वेंटी लाख शेयरों की बड़ी डील हुई। और इन बड़ी डील के माध्यम से जो माल खरीदा गया उसकी वजह से लगातार यहाँ पे तेजी बनती गई। यहाँ पे बहुत सारी डील दूसरी भी हुई, लेकिन छोटी डील है उसको हम डिस्कस नहीं करें, लेकिन काफ़ी अच्छी खरीदारी हुई है। यहाँ पे बड़े बड़े म्यूचुअल फंड ने जो अपना दाव लगाया तो उसमें जैसे आप देख लो कि Nippon India Nifty small cap two fifty ने zero point nine seven crore रुपये का इन्वेस्टमेंट करके zero point three eight percent की होल्डिंग ली है। Motilal Oswal Nifty small cap two fifty ने zero point nine seven crore rupees का इन्वेस्टमेंट किया है, zero point three eight percent की होल्डिंग ली है। Aditya Birla S L Nifty small cap fifty ने zero point five eight crore rupees का इन्वेस्टमेंट करके one point three three percent की होल्डिंग ली है। ICICI Pru small cap index ने zero point one three crore rupees का इन्वेस्टमेंट करके zero point three eight percent की होल्डिंग ली है। Motilal Oswal Nifty five hundred fund ने zero point zero seven crore rupees का इन्वेस्टमेंट करके zero point zero three percent की होल्डिंग ली हुई है। तो काफ़ी अच्छा लोगों का इन्वेस्टमेंट बढ़ रहा है और ये स्टॉक कमाल करेगा। बिल्कुल इस समय आपको एंट्री करनी चाहिए, या आप चाहे तो कल का वेट कर ले। रिजल्ट अगर बेहतरीन आया तो यहाँ पे लगातार तेजी बनेगी और स्टॉक बहुत जल्द थ्री डिजिट में जा सकता है। और वैसे भी अगर सिंटेक्स इंडस्ट्रीज नीलामी में जीत जाते हैं तो आने वाले समय में सिंटेक्स इंडस्ट्रीज और आलोक इंडस्ट्रीज का मर्जर होता है तो ये एक बड़ी कंपनी बनेगी और फिर इसके कारोबार में हमें बहुत बड़ी वृद्धि देखने को मिलेगी। ये अभी भविष्य के गर्भ की बात है, लेकिन ऐसा हो सकता है।
पिवट लेवल की बात करें तो 28.67 पर फर्स्ट सपोर्ट है, स्टॉक और नीचे गया तो 27.28 तक जा सकता है। थर्ड सपोर्ट 26.17 का है, तो गिरावट होती है स्टॉक में फिर से तो ये 26 तक आ सकता है। ये अच्छी बात है कि अभी भी ये 26 बता रहा है, मतलब 25 से ऊपर है तो बुलिश जोन में ही गिना जाएगा। ऊपर की तरफ मूव करने में जो टारगेट निकल के आ रहे हैं 31.17 का फर्स्ट टारगेट है, 32.28 का सेकंड टारगेट, 33.67 का थर्ड टारगेट, तीनों टारगेट इसने हिट कर लिए। बिल्कुल स्टॉक बुलिश जोन में है और इस समय आप इन्वेस्टमेंट के बारे में सोच सकते हैं, चाहे तो कल का इंतजार कर ले रिजल्ट का। अब चलते हैं हम ट्राइडेंट लिमिटेड की तरफ। स्टॉक कमाल कर रहा है, बहुत तेजी से आगे बढ़ रहा है। कारोबार की बात करें तो 67.70 पर ओपन हुआ, 67 का लो भी बनाया, लेकिन फिर 68 पर इसने 5% का अपर सर्किट लगा दिया। वॉल्यूम को देखें तो बीएसई में 24,57,000 का वॉल्यूम हुआ, सामने 18,94,000 की डिलीवरी उठाएगी। डिलीवरी का परसेंटेज 77.06% है। एनएसई की बात करें तो 80,64,000 का वॉल्यूम हुआ, सामने 66,61,000 की डिलीवरी उठाएगी। डिलीवरी का परसेंटेज 82.60% है। तो दोनों एक्सचेंज में अच्छा खासा काम हुआ सर्किट के बावजूद भी। यहाँ पे अभी भी बाजार शुरू है, 57,92,000 बायर खड़े हैं इसको खरीदने के लिए। वॉल्यूम की बात करें तो पिछले एक महीने पहले इसका 2 करोड़ का वॉल्यूम था, 1 वीक पहले भी 2 करोड़ का वॉल्यूम था, फ्राइडे को 1 करोड़ का वॉल्यूम होता, अभी 1 बजे के आसपास 1 करोड़ का वॉल्यूम हो चुका है, सर्किट लग चुका है। और 12.70 52 वीक का लो है, 68 इसका 52 वीक हाई है जो इसने बना दिया है। और जैसे कि मैंने आपको 52 के आसपास खरीदारी की सलाह दे दी थी कि ये स्टॉक रेस्ट मोड से निकल चुका है, आप इसको खरीदारी कर लेनी चाहिए, तो काफ़ी कम समय में स्टॉक 68 तक पहुंच चुका है। 88% बाय की कॉल है, 4% सेल की कॉल है, 8% होल्ड की कॉल है। 100 में से 96% लोग इसको लेना पसंद कर रहे हैं। एक बार इसके पिवट लेवल की बात कर लेते हैं। यहाँ से अगर स्टॉक स्लिप होता है तो 63.93 पर फर्स्ट सपोर्ट है, स्टॉक और नीचे गया तो 63.07 तक जा सकता है। थर्ड सपोर्ट 62.63 का है। ऊपर की तरफ मूव करने पे जो टारगेट निकल के आए 65.23 का फर्स्ट टारगेट है, 65.67 का थर्ड टारगेट है और 66.53 का थर्ड टारगेट है। तो फिलहाल स्टॉक बिल्कुल बुलिश जोन में आ चुका है, तेजी से आगे बढ़ रहा है और इसमें आप इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। बहुत जल्दी 3 डिजिट में जाएगा क्योंकि कंपनी का कारोबार बहुत तेज़ी से आगे बढ़ रहा है, कंपनी लगातार अपने प्रदर्शन को बहुत ज़्यादा सुधार रही है और कंपनी सबसे बड़ी बात है 5 आर पे काम करती है। जो भी इलेक्ट्रिसिटी का यूज होता है उनके लिए वो खुद अपना उत्पादन करते हैं, अपना जो वेस्ट मटेरियल जो कंपनी का निकल रहा है उससे बिजली बनाते हैं, ये सबसे बड़ी बात है। जो वेस्ट वाटर निकला उसको भी ट्रीटमेंट के माध्यम से फिर से यूज के जैसे लाइट बना देते हैं। इसीलिए कंपनी आगे बढ़ रही है क्योंकि इनके खर्च में काफ़ी कमी है और मैनेजमेंट बहुत ईमानदार है। तो आने वाले समय में ये दोनों टेक्सटाइल उद्योग के खिलाड़ी तेज़ी से आगे बढ़ेंगे। इसके पीछे जो सबसे बड़ी वजह है कि हमारा जो टेक्सटाइल एक्सपोर्ट का बिजनेस है वो तेज़ी से ग्रो कर रहा है, बहुत तेज़ी से। यानी जो 44 बिलियन डॉलर का जो टारगेट रखा गया था उसके 67% ऑलरेडी अचीव हो चुका है। और ये मिनिस्ट्री की तरफ से जो कहा गया है कि बहुत अच्छा कर रहा है हमारा टेक्सटाइल उद्योग और इसीलिए दोनों एक्सपोर्ट के खिलाड़ी है। आने वाले समय में इनका बहुत बेनिफिट इनको मिलने वाला है, तो निवेश बनाए रखें, बहुत ही अच्छे स्टॉक है। लेकिन फ्रेंड कोई भी इन्वेस्टमेंट करने से पहले अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से एक बार एडवाइस ले ले या अपना खुद का रिसर्च कर ले, क्योंकि मैंने वीडियो आपके एजुकेशनल पर्पज के लिए ही बनाया। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर जरूर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। Thank you friend.